कहते हैं नदी किनारे रूखडा जब तब होए बिनास नदी के किनारे खड़ा पेड हमेशा पानी के प्रवाह के साथ बह जाता है चाइना और रूस के बीच में क्या खटपट सुरू हो गई है पूतिन और जिनपिंग क्या भीड रहे हैं यूक्रेन मामले को लेकर जिस मीट को लेकर रूस क्यों बॉक लाया है जानेंगे क्या कुछ चल रहा है यहां पे तो वहीं दूसरी तरफ आर्जेंटीना ने अब भार को एक बड़ा ओफर दिया है अर्जेंटीना के राजदूत ने खुद इस बात को स्विकार किया है जानेंगे जियो पॉलिक्स में क्या हाला कि कहा जाता है कि जो बैठक थी इस बैठक में बुलाया नहीं गया रूस को रूस को आमंतरन नहीं दिया गया हाला कि कुछ मीडिया आउटलेट्स यह कहते हैं कि रूस खुद नहीं आया हाला कि यह चीज़ समझ में नहीं आई कि सौधी और रूस के बीच किसी तरह की कोई दुस्मनी नहीं है तो फिर सौधी क्यों नहीं बुलाएगा निमंतरन क्यों नहीं देगा रूस को हो सकता है ये पहले राउंड की बैठक है इस राउंड की बैठक में युक्रेन के मनोभाव को भी समझा गया अब अगले राउंड की अगर बैठक होगी तो रूस को भी बुलाया जा सकता है अब ये तो सौधी ही जाने सौधी ने इस मीटिंग में क्यों नहीं बुलाया लेकिन सौधी की मीटिंग को अटेंट करने के लिए लगभग सारे देश पहुंचे जिन-जिन को नियोता दिया गया था कारण साफ है सौधी से रिष्ते कोई खराब नहीं क यूँषा, यूप्रेन ने अपने peace plan वाली चीजें रखी, कि हमारा क्या-क्या उद्देश है, हम क्या-क्या चाहते हैं, जिससे की यूध रुक जाए, वैसे आपको बता दें, इससे पहले भी कई बार, यूप्रेन और कई ऐसे देश हैं, जिनोंने अपने-पैस प्लान को सा लेकर बहुत ज्यादा उतसाहित दिख रहे थे चाह रहे थे कि यह सांती जल्दी से हो जाए चायना भी पहुंचा आजी डोभाल भी पहुंचे और चायना का स्वागत भी किया गया अब चाइना ने इस मीटिंग में ना तो रूस का विरोध किया और नहीं यूक्रेन का विर चाइना ने ये कहा कि हम निस्पक्ष रहेंगे हम किसी के तरफ नहीं रहेंगे जब इस मीटिंग से बाहर आये चाइना के पड़ती नहीं थी तब कहा गया कि एक फोन कॉल आया और ये फोन कॉल रूस की तरफ से था रूस और इनके बीच जब बात चीत हुई तो इन्हों ने कहा कि हम बिल्कुल भी दोनों मेंसे किसी भी पच्छ के तरफ नहीं है लेकिन ने ये कहा कि जो सांती वारता है सांती वारता सफल रही है रॉइटर्स ने चीनी विद्यस मंतरालय का एक बयान के हवाले बात बताई कहा कि जो जेद्दा सहर में दो दिनों की बैठक हुई इससे अंतराष्टिय सहमुती मजबूत हुई है यानि कहीं न कहीं इन्हों ने कहा कि यह जो है यह सफलता की तरफ बढ़ रहा है हलाकि राश्टपती पुतिन या पुतिन के कोई भी परतिनी धी इसमें सामिल नहीं हुए लेकिन रूस ने ये कहा कि हम इस पर नजर रखे हुए हैं कि इस मीटिंग में क्या होता है अजीर डोभाल की तरफ से इस मीटिंग में यही कहा गया कि रूस को यहां होना चाहिए रूस यहां होगा तभी फैसला हो पाएगा बात भी सही है जब दोनों लड़ रहे हैं लडने वाली दोनों पार्टियां ही यहां मौजूद नहीं है तो बाकी लोग अगर कोई सांती समझोता बना भी लेते हैं तो क्या होगा सांती समझोता का पालन तो रूस और युक्रेन को ही करना है न अब इस चीज़ पर जो यहां पर सारी बैठक हुई इस बैठक पर बॉकला गया रूस और रूस ने जम कर सुना दिया है इस मीटिंग को लेकर रूस भड़क गया है रूस का कहना है कि ये मीटिंग कोई महत्व नहीं रखती है क्योंकि इसमें रूस को बुलाया ही नहीं गया था सांती वारता की बातचीत कोई मदद नहीं करने वाली है इस मीटिंग में युक्रेन सामिल था इस मीटिंग में 40 देश के बरिष्ट पदादिकारी भी दो दिन के लिए जेद्दा में कठा हुए थे और मीटिंग का उदेश से था 17 महिने से चल रहे इस युद्ध को खत्म करना रूसी वी देश मंतराले ने एक बयान जारी किया और कहा कि रूस के बिना और मौस्को के हितों को ध्यान में रखे बिना ये बैठक निर्थक है बयान में इस बात को दोराया गया कि रूस अपनी सर्तों पर एक राजनईक समाधान के लिए तयार है जो युद्ध को खत्म कर स यूक्रेनी राश्पती जेलेंस्की के सलाकार है माइखेलो पोडाल इन्हों ने रूस की पिछली मांगों को खारीच कर दिया उनका कहना है कि रूस को सभी कबजे वाले इलाकों से पीछे हटना चाहिए यूक्रेनी इस पर कोई समझोता नहीं करने वाला है अब रूस यहां पर भड़क गया है कि ये जो मीटिंग है ये मीटिंग तो बेकार है वैसे चाइना कह रहा है कि हम किसी के तरफ नहीं है और ये मीटिंग सफलता की तरफ बढ़ रही है इसका क्या मतलब है क्या चाइना और रूस के बीच में दुस्मनी हो गई है क्या चाइन उनको रूस में एंट्री के लिए बैंड कर दिया, ये घटनाम ने आपको बताई थी, कि किस तरीके से चार नागरिकों को रोका गया, जिसके बाद जो चीनी वीदेश मंत्राले था, वो बुरी तरीके से भड़क गया, जिन सब्दों का इस्तेमाल किया गया चीनी वीदेश म अंत्राले द्वारा, उन्होंने कहा कि रूस का जो नियम है, वो कुरूर है, और इस तरीके के जो घटना हुए है, ये आगे नहीं होने चाहिए, जो सब्दी इस्तेमाल किये गये थे रूस के खिलाब, वो ऐसा लग रहा था, जैसे उनकी वूल्फ वारियर जो डिप्लोमे लेकर दोनों पहुँच गए हैं, दोनों ही कमनिष्ट देश हैं, और दोनों एक दूसरे को साथ देंगे, ये तो समझ में आ रहा है, जहां एक तरफ ये सब कुछ चल रहा है, तो वहीं दूसरी तरफ आर्जेंटीना ने भारत को एक बड़ा ओफर दिया है, दच्छीन अम प्रमोस फेसिलिटी का दोरा भी किया था, भारत में अर्जेंटीना के राजदूत हैं, यूगो जेवी गोबी, इन्हों ने अपने देश की इच्छा की पूष्टी की है, दरसल हुआ ये यहां से जाने के बाद कहा जाने लगा कि अर्जेंटीना के ऊपर दवाब बन रहा है चाइना की तरब से भी और अमेरिका की तरब से भी कि तुम तेजस विमानों को मत लो, हमारे विमानों को लो, पर एबीपी की रिपोर्ट के मुताबिक गौबी ने कहा है कि भारत और अर्जेंटीना के बीच दूपच्चिय संबंध बहुत आगे बढ़ गए हैं, अब ह के रख रखाओ को लेकर HAL के साथ समझोता किया गया है, हाला कि अर्जेंटीना का ये कहना है कि तेजस में कुछ कंपोनेंट्स हैं जो UK के हैं, उनका बदलाओ करो, और भारत का ये कहना है कि ये सारे बदलाओ हम तब करेंगे जब आपके साथ डील फाइनल हो जाएगी, ख होर के साथ